Welcome to my channel. शुरू करते हैं आज का वीडियो और आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे The Tower Poem के थर्ड सेक्शन का एनालिसिस। इससे पहले आप चाहें तो फर्स्ट और सेकंड सेक्शन का एनालिसिस देख सकते हैं। इस सेक्शन में पोइट अपनी विल के बारे में बात कर रहा है, तो शुरू करते हैं सेक्शन को। It is time that I wrote my will. I choose upstanding men that climb the streams until the fountain leap. Poet अभी क्या है, ओल्ड एज में है, तो वो बोलता है ये टाइम है कि मैं अपनी विल मतलब इच्छा पत्र या वसीयत को लिखूं और इसके लिए मैं अपस्टैंडिंग मतलब नैतिक रूप से जो सच्चे व्यक्ति होते हैं उनको चुनना चाहूँगा, जो कि स्ट्रीम्स पर तब तक चढ़ता रहता है जब तक वो फाउंटेन को लीप मतलब छलांग नहीं लेता या फिर क्रॉस नहीं कर लेता। And at dawn drop their cast at the side of dripping stone. और डॉन या उषा काल में अपने आप को कास्ट करता है या ढालता है ड्रिपिंग स्टोन की साइड में। ड्रिपिंग स्टोन एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में गुफा से जो कैल्शियम कार्बोनेट लटकता है, एक शेप होती है इस टाइप की, उसे बोला है। I declare they shall inherit my pride, the pride of people that were bound neither to cause nor to state, neither to slaves that were spat on. मैं घोषणा करता हूँ कि मैं अपने प्राइड को विरासत के रूप में दूंगा, मतलब जो विल मैं लिख रहा हूँ वो मैं जिन लोगों को दूंगा वो इनहेरिट या वसीयत के तौर पर मेरे प्राइड को लेंगे। लोगों का वो प्राइड जो कि बाउंड नहीं होगा ना तो किसी रीज़न से, ना ही स्टेट से, ना ही स्लेव से, मतलब किसी के हिसाब से काम करना। स्पैट ऑन का मतलब होता है विवाद होना, तो वो लोग किसी स्लेव से बंधे नहीं होंगे जो कि एक विवाद का कारण बन सकता था। Nor to the tyrants that spat the people of Burkey and of Grattan that gave though free to refuse. ना ही वो टायरेंट्स मतलब किसी निरंकुश शासक से बंधे होंगे, तो इस तरीके से कोई विवाद नहीं होगा। People of Burkey and Grattan बोला है एंग्लो आयरिश पीपल को। इनमें से ही जिन लोगों को पसंद करेगा उनको उसकी विल दी जाएगी और ये लोग किसी चीज़ से बाउंड नहीं होंगे, ये हर चीज़ को मना करने के लिए फ्री होंगे। Pride like that of the morn when the headlong light is loose और that of the fabulous horn. अब वो इन लाइंस में इस प्राइड की क्वालिटीज़ की बात कर रहा है। वो बोलता है जब किसी व्यक्ति के हेडलॉन्ग लाइट मतलब सिर की तरफ जो रोशनी आ रही है वो मंद पड़ जाती है, तो ये जो प्राइड है वो एक मॉर्न या सुबह का काम करता है, उस व्यक्ति को मार्ग प्रदत्त करता है। और ये एक फैबुलस मतलब उच्च कोटि के हॉर्न की तरह है। और that of the sudden shower when all streams are dry, और उस शावर की तरह है जब सारे झरने सूख जाएं तो एकदम से प्रकट हो जाए। और that of the hour when the swan must fix his eye upon a fading gleam, और वो घंटा या वो समय है जब एक स्वान को उसकी आई को फिक्स करना होगा या ठीक करना होगा एक लुप्त या कम फेड होती हुई ग्लीम या किरण को देखने के लिए। Float out upon a long last reach of glittering stream and there sing his last song. एक लंबे समय तक फ्लोट करके तैर कर वो ग्लिटरिंग स्ट्रीम के लास्ट तक पहुँच जाता है और अपने लास्ट सॉन्ग को गाता है। And I declare my faith, I mock Plotinus thought and cry in Plato's teeth. जहाँ इस पोएम के स्टार्टिंग में पोइट ने बोला था कि प्लेटो के थॉट्स का वो फेवर करता है, लेकिन अब वो बोलता है मैं अपने फेथ को डिक्लेयर करता हूँ और मजाक उड़ाता हूँ और रोता हूँ प्लेटो के जो थॉट्स हैं उन पर। Death and life were not till man made up the whole, made lock stock and barrel out of his bitter soul. Poet कहता है डेथ और लाइफ जैसी चीज़ें तब तक नहीं थी जब तक मनुष्य ने इसे नहीं बनाया। पोइट के कहने का मतलब है कि इंसान ने उन सारी चीज़ों को बनाया जो कि लाइफ को बनाती हैं। जीवन और मृत्यु के निर्माण में काम आने वाली सभी चीज़ों को मनुष्य ने बनाया है। और मनुष्य की जो बिटर साउल है उसमें से उसने इन चीज़ों को मेड लॉक, लॉक लगाना मतलब संभाल के रखा, मेड स्टॉक संचित करके रखा, और बैरल का मतलब होता है भर कर रखना। A sun and moon and star all, and further add to that that being dead we rise dream and so create translunar paradise. Poet कहता है सन, मून, स्टार और इन सभी से जुड़ी हुई चीज़ें जो हैं वो मृत हो जाएंगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें कॉन्क्रीट थिंग है तो ख़त्म तो होनी है, लेकिन हम हमेशा राइज करेंगे, सपने देखेंगे और इमेजिनेशन करेंगे। ट्रांसलूनर पैराडाइज से मतलब सांसारिक चीज़ों से परे एक आनंद वाटिका या जगह से है। I have prepared my peace with learned Italian things and the proud stones of Greece. Poet का कहना है कि उसने अपने लिए एक शांति की जगह प्रिपेयर कर ली है जो कि लर्नड या फिर सुशिक्षित है इटालियन थिंग्स के साथ और ग्रीस के गौरवशाली पत्थरों के साथ। Poet's imaginings and memories of love, memories of the words of women. Poet कल्पनाशील है, जो प्यार और लव की उसकी मेमोरीज है, उन वर्ड्स की मेमोरीज जो कि एक महिला के द्वारा कहे गए। All those things whereof man makes a superhuman mirror resembling dream. वो सारी चीज़ें जो मनुष्य को सुपर ह्यूमन या फिर अलौकिक बना देती हैं, मिरर रिजेम्बलिंग ड्रीम मतलब दर्पण की तरह दिखने वाले एक सपने की तरह लगती हैं। मतलब जब हम दर्पण में किसी चीज़ को देखते हैं तो हमें उस चीज़ का प्रतिरूप दिखाई देता है, हम उसको एक्चुअल में नहीं पकड़ सकते, वो हमारे लिए ड्रीम की तरह है। उसी तरीके से वो सारी चीज़ें जो एक मैन को सुपर ह्यूमन बनाती हैं वो भी एक दर्पण की तरह दिखाई देने वाले सपने की तरह है।
As at the loophole there the daws chatter and scream and drop twigs layer upon layer. अब यहाँ पर पोइट एक प्राकृतिक दृश्य का वर्णन कर रहा है जिसमें जो डॉ है या कौवा है उसको देखा जा सकता है चहचहाते हुए, स्केटर करते हुए या चिल्लाते हुए एक छेद में से या लूप होल, जो तने में एक छेद रहता है जिसमें बर्ड्स रहते हैं उसको बोला है, कोटर भी बोलते हैं इसको। And drop twigs layer upon layer when they have mounted up. और जब बर्ड्स इस पेड़ पर चढ़ते हैं तो वो ड्रॉप मतलब झुकाते हैं टहनियों को, लेयर अपॉन लेयर मतलब जो लेयर्स हैं टहनियों की परतें हैं वो आपस में टच होती हैं। The mother bird will rest on their hollow top and so warm her wild nest. इन कौवों की जो माँ है, मदर बर्ड है, वो हॉलो टॉप मतलब जो कोटर है या फिर लो होल है उसके बाहर से ही इनकी सुरक्षा करेगी और वार्म करेगी इनके घोंसले को। I leave both faith and pride to young upstanding man climbing the mountain side. Poet बोलता है कि मैंने दोनों ही चीज़ें फेथ और प्राइड को अब लीव कर दिया है, छोड़ दिया है, और अब वो अपस्टैंडिंग मैन मतलब जो सच्चे व्यक्ति है उनके बारे में बात करता है जो चढ़ते हैं माउंटेन्स पर। That under bursting dawn they may drop a fly. तो ये जो अपस्टैंडिंग मैन है ये एक बस्टिंग डॉन मतलब एक फूटने वाली सुबह या होने वाली सुबह के अंदर होते हैं और इन्हें ड्रॉप किया जा सकता है या छोड़ा जा सकता है एक फ्लाई के रूप में। They may drop a fly, ये एक फ्रेज है जिसका मतलब ये होता है कि जो फ्लाई या मक्खी होती है उसका लाइफ स्पैन जो होता है वो बहुत छोटा होता है। Being of that metal made till it was broken by this sedentary trade. वो एक ऐसी धातु से बने हुए हैं, मेटल से बने हुए हैं जिसे किसी और चीज़ से नहीं तोड़ा जा सकता, कमज़ोर नहीं किया जा सकता, केवल एक ही चीज़ है सेडिमेंट्री ट्रेड, मतलब होता है स्थानबद्ध होना या फिर एक ही जगह बैठे रहना या निष्क्रिय होना। पॉइंट का कहने का मतलब है जो फ्रेज यूज़ हुई है फ्लाई जो होती है उसका लाइफ स्पैन बहुत छोटा होता है, लेकिन कोई इन्हें मारना चाहे तो बहुत अधिक संख्या में मार सकता है। इसी तरीके से जो ये अपस्टैंडिंग मैन है इनके लिए भी समझा जा सकता है। ये एक ऐसी मेटल से बने हैं कि जब तक ये एक्टिव हैं, अपना काम कर रहे हैं, इनको कुछ नहीं हो सकता और इन्हें तोड़ा नहीं जा सकता। इन्हें ब्रेक किया जा सकता है सिर्फ एक चीज़ से, सेडेंट्री ट्रेड मतलब एक जगह बैठने से या निष्क्रिय होने से। Now shall I make my soul compelling it to study in a learned school till the wreck of body. तो पोइट यहाँ कहना चाहता है कि अब टाइम आ चुका है कि मेरी जो साउल या आत्मा है उसको मैं रीशेप करूँ या फिर फिर से आकार दूँ। वो चाहता है कि उसकी जो आत्मा है वो एक लर्नड मतलब सुशिक्षित स्कूल या वातावरण में पढ़े, अध्ययन करे और इस तरीके से वो अपनी साउल को एजुकेटेड करने जा रहा है और अपने शरीर के रैक या नाश होने तक, बर्बाद होने तक वो उसको एजुकेटेड करने जा रहा है। Slow decay of blood, tasty delirium or dull Decrepitude or what worse evil come. यहाँ पर उसने अपने बॉडी के विनाश होने की अवस्थाओं का वर्णन किया है। स्लो डिके मतलब धीरे धीरे नष्ट होना ब्लड का या फिर उसकी बॉडी का। टेस्टी का मतलब होता है उतावला या बेसब्र। डेलीड्रम का मतलब होता है उन्माद या पागलपन। और डेक्रेपिट्यूड का मतलब है जर्जर होने की अवस्था। डल का मतलब होता है फीका, मतलब बॉडी के पूरे विनाश से है, इसलिए वो अपनी बॉडी को उस लेवल तक एजुकेटेड करने जा रहा है जहां उसे वर्स मतलब बुरी चीज़ें अफेक्ट या प्रभावित ना कर सकें। The death of friends और death of every brilliant eye that made a catch in the breath seem. जैसा कि एक पर्सन है, उसके किसी फ्रेंड की डेथ और किसी भी शानदार पर्सन की डेथ से उसकी जो ब्रेथ है वो जकड़ी हुई महसूस होती है। उस पर्सन को लाइफ जो है वो घुटन भरी लगती है। But the clouds of the sky when the horizon fades or a bird sleepy cry among the deepening shades. लेकिन एक पोइट की जो साउल है उसको एजुकेटेड होना चाहिए या सीख लेना चाहिए आकाश के बादलों से। जब हॉरिजन या क्षितिज फेड या फीका पड़ जाता है तो इस चीज़ का प्रभाव कहीं ना कहीं बादलों पर भी पड़ता है और इस चीज़ को पोइट को सीखना चाहिए। और दूसरी तरफ उनको अगर रोना है या फिर दुख भी व्यक्त करना है तो बर्ड्स की तरह स्लीपी क्राई या फिर शांत या निष्क्रिय रूप से गहराई में या डीपनिंग शेड में अपने दुख को व्यक्त करना चाहिए। तो ये था पोएम का एनालिसिस जिसमें पोइट ने ग्रेट स्किल और वेरियस टोन को यूज़ किया है और पोइट के वेरियस मूड को एक्सप्लेन किया है। जैसे कि हमने देखा पोएम के तीनों पार्टों में हमको कुछ ना कुछ डिफरेंस देखने को मिलता है। तो इस तरीके से ये पोएम का एनालिसिस है। Thanks for watching my video.